प्रेगनेंसी की खबरों पर भरकी है जानी मानी बॉलिवूड आक्ट्रिस ये बॉलिवूड आक्ट्रिस है पूनम पांडे वेल पूनम पांडे को बोल्ड सीन्स के लिए जाना जाता है अक्टरेस की शादी के बाद उनकी पहली प्रेगनेंसी की खबरें सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही थी अक्ट्रेस ने अब सामने आकर अपनी प्रेग्नेंसी की खबरों को फेक बताया है और कहा है कि जबरदस्ती प्रेग्नेंट मत बनाओ अक्ट्रेस ने कहा कि मेरी लाइफ खुली किताब की तरह है अगर कभी मैं प्रेगनेंट हुई तो खुशी से घोशना करूँगी अक्ट्रिस ने कहा कि प्रेगनेंसी किसी भी महिला के लिए अच्छी खबर होती है वहीं अक्ट्रिस ने आगे कहा कि ऐसी खबरों को वाइरल करने से पहले एक बार मुझसे कनफर्म तो करना चाहिए अक्ट्रिस ने ये भी कहा कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं खुद मिठाई बाटूंगी वैल ये इस अक्ट्रिस ने भड़कते हुए कर दिया है प्रेगनेंसी की खबरों को सिरे से खारिज वैल ये भी बताते चले कि कुछ समय पहले अक्ट्रिस ने अपने पती पर गरेलू हिंसा का मामला दर्ज करवाया था जिसके बाद गोवा पुलिस ने उनके पती को गिरफतार भी कर लिया था लेकिन बाद में अक्ट्रिस ने एक इंट्रिव्यू में कहा था कि हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं इसलिए चीजे सुधारने के लिए एक दूसरे को एक और मौका दे रहे हैं जी हाँ फिलहाल अपने पती के साथ सब कुछ ठीक करने की कोशश कर रही है अक्ट्रिस पूनम पांडे और नहीं है वो प्रेगनेंट फाइनल कार निउस्टिस